नमस्कार दोस्तों, आज के हमारे इस वीडियो में हम आपके लिए माता लक्ष्मी की एक बहुत सुंदर कहानी लेकर आए हैं। एक समय की बात है, किसी गांव में एक साहूकार और साहूकारनी रहते थे। उनके तीन बच्चे थे। साहूकार बहुत समझदार और धार्मिक था। सुबह उठकर स्नान आदि करके सूर्य देव को जल अर्पित करता था और माता लक्ष्मी की पूजा अर्चना करता था, जबकि साहूकारनी उसके विपरीत एक आलसी महिला थी। ना तो सुबह जल्दी उठती थी, ना झाड़ू पोछा करती, ना खुद स्नान करती, ना ही बच्चों को स्नान कराती थी। साहूकार ने उसे कई बार समझाया कि ब्रह्म मुहूर्त में उठकर झाड़ू पोछा किया करो, स्नान आदि करके चौका किया करो, बच्चों को भी स्नान आदि कराया करो। देखो हमारा घर कितना गंदा रहता है। जिस घर में गंदगी होती है वहां कभी बरकत नहीं आती, अन्न धन की कमी रहती है, अशांति छाई रहती है और maa laxmi की जगह दरिद्रता का वास रहता है। लेकिन साहूकारनी पर इन बातों का कोई असर नहीं होता। एक दिन शाम के समय घर का सामान खरीदने साहूकारनी जा रही थी, तभी maa laxmi ने एक सुंदर महिला का रूप धरा और उसके पास आकर बोली, बहन, क्या तुम्हारी लालटेन की रोशनी से मुझे भी ये रास्ता पार करा दोगी? तो साहूकारनी बोली, हाँ जरूर, लेकिन तुम कौन हो? तुम्हें पहले कभी गांव में नहीं देखा। तब maa laxmi बोली, मैं शहर से यहाँ अपनी बहन के आई हूँ। दोनों बातें करते करते रास्ता पार कर रही थीं, तो साहूकारनी बोली, बहन तुम कल सुबह मेरे घर आना, हम खूब बातें करेंगे। अगले दिन माता लक्ष्मी साहूकारनी के घर पहुंची और घर की दशा देख बोली, बहन तुम घर की साफ सफाई नहीं करती, घर कितना गंदा हो रखा है, चौका भी गंदा पड़ा है, बच्चों ने भी गंदे कपड़े पहने हैं। तब साहूकारनी बोली, बहन लक्ष्मी, मुझे साफ सफाई करना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता।
तब माता लक्ष्मी बोली, तुम एक बार मेरे कहने से घर को साफ तो करो, तुम्हें सब अच्छा लगने लगेगा। तब माता लक्ष्मी बताती गई और साहूकारनी घर का काम करती गई। घर की सारी साफ सफाई कर चूल्हा लीपा और बच्चों को नहलाकर साफ वस्त्र पहनाए। फिर साहूकारनी खुद नहाई और साफ कपड़े पहनकर तैयार हो गई। इस तरह माता लक्ष्मी रोज साहूकारनी के घर आती और उससे घर की साफ सफाई करवाती। इस तरह कई दिन बीत गए। साहूकार ये देख बहुत खुश हुआ। घर में साफ सफाई रहने से बरकत होने लगी। घर में अन्न धन के भंडार भर गए। साहूकारनी की पड़ोसनों ने जब उसकी तरक्की देखी तो उनसे रहा नहीं गया और साहूकारनी से पूछने लगी, अचानक तुम्हारे दिन कैसे फिर गए? तो साहूकारनी बोली, मेरी एक सहेली है लक्ष्मी, वो रोज आती है और मुझसे घर की साफ सफाई करवाती है। उसी ने मुझे ये सिखाया है। मैं उसका कहना मानती हूँ और मुझे अब साफ सफाई करना, नहाना धोना अच्छा लगता है। तब वो सब बोली, ऐसी कैसी सहेली है जो रोज आती है और सफाई करवाती है? किसी दिन उसे रोकना और हमें भी उससे मिलवाना। दूसरे दिन जब माता लक्ष्मी आई तो साहूकारनी ने उन्हें जाने नहीं दिया और बोली, बहन, मेरी पड़ोसने मुझे कल ताना मार रही थी कि कैसी सहेली है तेरी, रोज आती है और चली जाती है, तेरे घर रुकती क्यों नहीं? आज तो मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगी, अब तुम इस चौकी पर बैठ जाओ। तब माता लक्ष्मी बोली, बहन, मैं तो राजा महाराजा के घर भी नहीं बैठती, तेरे घर कैसे बैठूं? पर साहूकारनी नहीं मानी और हाथ पकड़कर माता लक्ष्मी को चौकी पर बैठा दिया। तभी माता लक्ष्मी ने साक्षात दर्शन दिए। साहूकारनी आश्चर्यचकित हो गई और माता लक्ष्मी के चरणों में गिरकर प्रणाम करने लगी। उस दिन से माता लक्ष्मी साहूकार के घर विराजमान हो गईं और साहूकार के अन्न धन के भंडार भर गए। हे माता लक्ष्मी, जैसी कृपा साहूकार और साहूकारनी पर करी, वैसे ही इस कहानी को कहते, सुनते और हुंकार भरते सब पर कृपा करना, सबके अन्न धन के भंडार भरना। जय माँ लक्ष्मी।